हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सभी। आजकल ज़्यादातर घरों में मिट्टी का घड़ा देखने को मिलता है, क्योंकि ये सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। इस भीषण गर्मी से राहत पाने के लिए अक्सर लोग घरों में मिट्टी का घड़ा या सुराही का इस्तेमाल करते हैं। ये घड़ा न सिर्फ पानी ठंडा करता है,
बल्कि इसके और भी बहुत फ़ायदे होते हैं। धर्मशास्त्र में भी मिट्टी के घड़े को बहुत ही पवित्र माना गया है। कहते हैं कि जिस घर में मिट्टी का घड़ा होता है, उस घर में लक्ष्मी सदैव वास करती है। इसको रखने के लिए वास्तुशास्त्र में कुछ नियमों का ध्यान रखना चाहिए। तो अगर आप भी घड़ा लेने जा रहे हैं तो इन नियमों का बहुत ध्यान रखें। तो आइए जानते हैं कौन से हैं वो नियम।
खरीद रहे हैं मिट्टी का घड़ा तो जानें ये आवश्यक बातें। वास्तुशास्त्र के मुताबिक अगर नया घड़ा लेकर आए हैं तो सबसे पहले उसे अच्छे से साफ कर लें और फिर उसके बाद उसमें पानी भर भर के रख दें। कम से कम पाँच घंटे के बाद उसी पानी को तुलसी या घर के
पौधे में डाल दें। इस सब के बाद ही साफ पानी भरें। ध्यान रखें, सबसे पहले किसी कन्या को ही घड़े का पानी पिलाएँ। ऐसा करने से कभी भी घर में अन्न धन की कमी नहीं देखनी पड़ेगी। मिट्टी का घड़ा जिस दिशा में रखें। घर में मिट्टी का घड़ा रखने के लिए उत्तर या पूर्व दिशा को उत्तम माना गया है। ऐसा करने से जीवन में तरक्की के रास्ते अपने आप खुल जाते हैं। शास्त्रों के अनुसार मिट्टी के घड़े में पानी भरकर रखने से शनि की कृपा प्राप्ति होती है। ऐसा करने के लिए शनिवार के दिन पीपल के नीचे एक घड़े में पानी भरकर रख दें। मिट्टी के घड़े से जुड़े वास्तुटिप्स। वास्तुशास्त्र के अनुसार शाम के समय मिट्टी के घड़े के पास दीपक जरूर रखना चाहिए। ऐसा करने से कभी भी आर्थिक तंगी का सामना नहीं करना पड़ता है और हमेशा सुख समृद्धि में बढ़ोतरी होती है।
भूलकर भी पानी के घड़े को खाली ना रखें। मिट्टी के घड़े को कभी भी खाली नहीं छोड़ना चाहिए। इसे हमेशा पानी से भरकर रखें। खास तौर पर रात के समय कहा जाता है, अगर घड़ा खाली हो तो घर में दरिद्रता का सामना करना पड़ सकता है।
घर में मिट्टी का घड़ा रखने से माँ लक्ष्मी होंगी प्रसन्न। घर में रखा हुआ मिट्टी का घड़ा बुध और चंद्रमा की स्थिति को निरंतर करता है और चल रहे अशुभ प्रभावों को दूर करने में भी मदद करता है। इसी के साथ घर में घड़ा रखने से पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। तो फ्रेंड, ये जानकारी आपको कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दें। धन्यवाद।